Guys, welcome back to your favourite channel logical fantasy trick. दोस्तों मैं लेके आ चुका हूं आप लोगों के लिए टी ट्वेंटी ब्लास्ट का एक जबरदस्त वीडियो, और इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं दो ऐसी टीम की जो आज खेलने वाली है एक दूसरे के बीच में मैच, और ये टी ट्वेंटी ब्लास्ट का ना अट्ठाईसवां मैच होने वाला है। और ये मैच मिडिल सेक्स और उसके बाद गाइस यहाँ पर अगर आप देखेंगे ग्लैमॉर्गन के बीच में होने वाला है। अट्ठाईसवां मैच होगा। किस वेन्यू पर मैच होगा? Merchant Taylor school ground Northwood में ये मैच होने वाला है, जहां पर अगर आप देखेंगे नौ बजे ये मैच देखने को मिलेगा। तीन मैच होते हैं टी ट्वेंटी ब्लास्ट के, ये पहला मैच है जिसके अंदर सबसे बड़ा लीग आज ही के मैच में आपको ड्रीम इलेवन पे देखने को मिलता है। तो मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको पूरी स्ट्रैटेजी के साथ कि हमें टी ट्वेंटी ब्लास्ट के मैचेस खेलने कैसे चाहिए। बीस ओवर के मैच जरूर होते हैं, लेकिन टी ट्वेंटी ब्लास्ट के स्ट्रैटेजीज कुछ अलग होते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो प्लेयर्स होते हैं वो सारे नोन नहीं होते और सारे सुपेरियर नहीं होते। तो मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से खेलने चाहिए। ब्रीफली मैं आपको बताऊं टी ट्वेंटी ब्लास्ट के बारे में, जिसको अभी विटैलिटी ब्लास्ट भी कहा जा रहा है, उसका रीजन है केवल और केवल स्पॉन्सरशिप। जिस तरीके से I P L को टाटा I P L इस बार कहा जा रहा था, तो स्पॉन्सरशिप टाटा ने खरीद रखा है, उसी तरीके से विटैलिटी एक कंपनी है जिसने स्पॉन्सरशिप खरीद रखा है, जिसकी वजह से टी ट्वेंटी ब्लास्ट का नाम अभी के लिए फिलहाल विटैलिटी ब्लास्ट आप समझ करके चलिए। तो मैं उसमें ज्यादा जाऊंगा नहीं, फिलहाल मैं आपको ये सारी बातें बताऊंगा कि आज इस वीडियो के अंदर क्या परफेक्ट प्लेइंग इलेवन रहने वाला है दोनों टीम का, और हमें अपनी टीम में कौन से बेस्ट ग्यारह प्लेयर को लेने हैं, हम कैप्टन किसको कर, करके चल सकते हैं। देखिए, अगर आप जी, जीवन में पहली बार टी ट्वेंटी ब्लास्ट खेल रहे हैं ना, फिर भी मैं आपको विश्वास दिलाता हूं, इस वीडियो को एंड तक आप देखिए, आपको समझ में आ जाएगा कि आपको अपना ग्रैंड लीग का टीम क्रिएट कैसे करके चलना चाहिए, किस प्लेयर को लेना है, किसको नहीं लेना है, किस बड़े प्लेयर को ड्रॉप करना है और किस बॉलर को स्पेशली लेकर के चलना है। क्योंकि अगर आप कैलकुलेट करेंगे दोनों टीम के अंदर बाईस प्लेयर में से केवल पांच ही प्लेयर ऐसे दिखाई देंगे जो आपको बॉलर सेक्शन में दिखाई बॉलिंग सेक्शन में दिखाई देंगे। तो मैं पूरी स्ट्रैटेजी आपके साथ बयान करने वाला हूं। अब दोस्तों मैं इस वीडियो में भी आपके साथ पांच ग्रैंड लीग का पॉइंट शेयर करूंगा, जिसमें सबसे पहले मैं पिच रिपोर्ट बताऊंगा, then मैं टीम का कंपैरिजन आज भी करके देने वाला हूं, टीम कंपोजिशन बताने वाला हूं कि किस टीम से हमें कितने प्लेयर लेकर के चलने हैं, कैप्टन वॉइस कैप्टन भी बताऊंगा कि किसको हमें कैप्टन करना है, और सबसे अच्छी बात कैप्टन के साथ हमें वॉइस कैप्टन किसको करके चलना है ये भी मैं बताने वाला हूं। टीम का स्ट्रक्चर क्या होगा फाइनली ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो पूरी स्ट्रैटेजी आपको समझ में आ जाएगी, और अगर आप थोड़े से सीरियस होकर वीडियो को लेते हैं फिर उसके बाद जो आपकी टीम बनेगी वो विनिंग वाली टीम बनने वाली है। सबसे पहली चीज मैं आपको बताऊं दोस्तों, पिच रिपोर्ट। अब देखिए मैं यहाँ पे पिच रिपोर्ट से शुरुआत जरूर कर रहा हूं, लेकिन आप सबको एक बात बता दूं, जो भी फाइनल चीजें होती है वो सब टेलीग्राम पे आपको मैं बताता हूं। तो टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पिन कमेंट में भी है। टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलना, क्योंकि फाइनल टीम आपको वहीं पे प्रोवाइड किया जाएगा। सारे अपडेट जो है वो लाइनअप के बाद वहीं पे दिए जाएंगे, तो इसलिए टेलीग्राम से जुड़ जाइए। और वीडियो में आगे बढ़ रहे हो तो वीडियो को लाइक करते हुए चलिए, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरीके की वीडियोस जो डिटेल्स में होती है ना वो लेके आप आते रहता हूं, ताकि आपको क्लैरिटी से आप अपनी टीम बना पाए। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं सबसे पहले। देखिए इस वेन्यू पे अगर आप देखेंगे तो रिसेंट के केवल एक मैच हो रखे हैं जो अभी टी ट्वेंटी ब्लास्ट के खेले गए हैं, जिसमें अगर स्कोरिंग पैटर्न को अगर आप देखेंगे जी एल सी ने एक सौ इक्यासी का स्कोर किया था नौ विकेट के नुकसान पे, और उसके बाद मिडिल सेक्स का वो मैच था जिसमें एक सौ उनासी बना पाया था, हार गई थी ये मैच वो। लेकिन मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगा, रन आ, क्या कहते हैं उसको, रनिंग पैटर्न आप देख सकते हैं किस तरीके से रन बन रहे हैं यहाँ पे। अब विकेट फॉल्स को देखेंगे तो यहाँ पे पंद्रह विकेट उस मैच में गिर, गिरते हुए दिखाई दिए थे। अब टी ट्वेंटी फॉर्मेट के इस वेन्यू पर खास करके बहुत ज्यादा मैचेस तो नहीं हो रखे हैं, टेस्ट मैचेस जरूर हो रखे हैं। काउंटी डिवीजन का जो मैचेस है टेस्ट का वो दो दो मरतबा हो रखा है। अब उससे पहले ओ डी आई मैच दो हज़ार अठारह के अंदर हुआ था जहां स्कोरिंग पैटर्न बहुत लो देखने को मिला था। तो हम एक मैच से बहुत ज्यादा कुछ तो लेके नहीं आ सकते, लेकिन अगर आपको ट्वेंटी सेकेंड मैच अगर आप देखेंगे, उसका रिव्यू जाकर देखेंगे, यूट्यूब पे ही आपको मिल जाएगा, मिडिल सेक्स के चैनल पे ही, यूट्यूब चैनल पे ही ब्रॉडकास्ट होता है, आपको समझ में आ जाएगा कि ये वेन्यू एक एवरेज बैलेंस पिच की तरह बिहेव करता है, जहां पर एवरेज स्कोर अगर कुछ मैचेस का देखें तो एक सौ अड़सठ का दिखाई देगा। अब कुछ मैचेस जो लास्ट के हो रखे हैं वहां पर अगर आप विकेट विकेट फॉल्स को देखेंगे उसमें ज्यादातर पेसर्स को विकेट मिले, ठीक है, स्पिनर भी डोमिनेट करते हैं बट बहुत कम, पेसर्स ने ज्यादा विकेट निकाल रखे हैं। अब ये बात मैं आपको बताऊं दोस्तों, आज भी जो बॉलर्स आपको दिखाई देंगे, पांच पांच जो बॉलर्स हैं उसके अंदर से हमें अपनी टीम में किसको लेने हैं, स्पिनर बहुत कम मात्रा में है तो वहां पे स्पिनर का बहुत ज्यादा रोल भी नहीं रह जाता, स्पिनर ज्यादा खेल भी नहीं रहा, तो इसीलिए हम आपको बताएं बताएंगे किस तरीके से हमें अपनी टीम में प्लेयर्स को लेकर चलने हैं। एक स्पिनर ऐसे है जो आपको डोमिनेट करते दिखने वाले, वो भी मैं आपको पूरी क्लैरिटी के साथ बताने वाला हूं। तो अब I hope कि आपको पिच रिपोर्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको टीम कंपैरिजन करके बताना चाहता हूं। बिफोर that मैंने जैसा कि आपको बताया टेलीग्राम से जुड़ना बिल्कुल भी मत भूलना, मिस नहीं करना टेलीग्राम को, डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसका, जाके जरूर जुड़िए। टीम कंपैरिजन में मैं आपको क्या बताऊंगा, दोनों टीम का हम प्लेइंग इलेवन देखने वाले और दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन देखते हुए हम आपको बताएंगे कि किस टीम के प्लेयर ज्यादा अच्छे हैं। उससे पहले नजर डालिए दोनों टीम के हेड टू हेड रिकॉर्ड पे, तो दोनों टीम ने आपस में छह मैच खेल रखा है, जहां पर अगर आप देखें तो मिडिल सेक्स ने तीन मैच जीत रखे हैं, उसके बाद गाइस यहाँ पर ग्लैमॉर्गन ने भी तीन मैच जीत रखे हैं, यानी कि बहुत ज्यादा कुछ देखने को नहीं मिल रहा है हेड टू हेड में, छह मैच में तीन तीन मैच दोनों टीम ने जीता है। अब बात आती है मेन चीज की, मेन चीज मतलब दोनों टीम का प्लेइंग इलेवन। अब ये प्लेइंग इलेवन आप जब स्टडी करने बैठेंगे आपको पता चलेगा दोनों टीम के अगर आप टॉप ऑर्डर पे नजर डालेंगे तो दोनों टीम के टॉप ऑर्डर में सबसे ज्यादा जो फेवरेट करते हुए दिखाई देंगे टॉप ऑर्डर वो मिडिल सेक्स के दिखाई देंगे। उसका रीजन है स्टीवी एस्किनाजी यहाँ पे नजर आएंगे आपको, मैक्स होल्डर है और पीटर मलान भी आप टॉप ऑर्डर में ही लेके जा सकते हैं। अगर हम चार बैट्समैन चार चार प्लेयर को अगर हम लेंगे तो पीटर मलान काफी कमाल के प्लेयर है और आज के इस मैच में इसके बारे में एक बहुत ही चौंकाने वाली बातें भी बताऊंगा आगे मैं आपको जब कैप्टन वाइस कैप्टन बता रहा हूँ उस उस केस के अंदर। तो टॉप ऑर्डर आपको समझ में आ गया, मिडिल सेक्स का ज्यादा बेटर दिखाई दे रहा है। अगर हम मिडिल ऑर्डर की बात करें तो मिडिल ऑर्डर आपको ज्यादातर जो है ना ग्लैमॉर्गन का ही ज्यादा बेहतर दिखाई दे रहा है। उसका रीजन भी है, यहाँ पर आप कॉलिन इनग्राम को देख पा रहे हैं, उसके बाद बेंजामिन केलावी फॉर्म में नहीं है बट प्लेयर बहुत इंपैक्ट वाले, तो ये सारे प्लेयर हमें मिडिल ऑर्डर में यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर देखेंगे तो कुछ ऑलराउंडर ऐसे हैं जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, जैसे कि ग्लेन मैक्सवेल टाइप के ऑलराउंडर हम कह सकते हैं। आपको समझाने के लिए हमने एक्सप्लेन किया है, मतलब एग्जाम्पल दिया है, हम किसी भी प्लेयर को किसी से कंपेयर नहीं कर रहे हैं। ल्यूक होलमैन जो है उस टाइप के प्लेयर जरूर दिखाई देते हैं, बट फिर भी आपको ग्लैमॉर्गन का ही मिडिल ऑर्डर ज्यादा फेवरेबल दिखाई दे रहा है। बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें तो देखिए केवल दो बॉलर खेलते दिखाई दे रहे हैं मिडिल सेक्स के अंदर से, और जिसके अंदर में दोनों ही प्लेयर बहुत कमाल के हैं। टॉम हेल्म को अगर आप देखेंगे तो ये पावर प्ले डेथ में दोनों जगह बॉलिंग करते हैं, उस सिनेरियो में भी अपॉर्चुनिटी और इंपैक्ट वाले आ, मतलब के बॉलिंग अटैकिंग अंदाज के लिए भी फेमस रहते हैं ये, तो उस सिनेरियो में ये दो बॉलर जो है वो इतने, इस, इस टीम के काफी इंपॉर्टेंट है। अगर हम यहाँ देखें तो ग्लैमॉर्गन की टीम से तीन बॉलर हमें दिखाई देते हैं, जिसके अंदर केवल एक दो बॉलर पे भरोसा करके चल सकते हैं। तो हम बॉलिंग डिपार्टमेंट को सिमिलर मान के चल रहा है और उस केस सिनेरियो में ही हम अपनी टीम में प्लेयर को प्रेफर करके चलने वाले। तो टीम कंपेरिजन भी आप, आप समझ चुके अच्छे तरीके से। अब मैं आपको चलिए कुछ अलग चीज बताता हूं, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको करना है, स्ट्रक्चर क्या लेके चलेंगे चलेंगे फिर मैं आपको एक एक करके सारे प्लेयर के बारे में बताने वाला हूं कि किसको हमें लेना है, किसको नहीं लेकर के चलना है, और लेना है तो क्यों लेना है, और ड्रॉप करना है तो क्यों ड्रॉप करके चलना है। आज के इस मैच में जो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन आपको बनाने हैं, बैटिंग और बॉलिंग, ये दो ऐसे सेक्शन है जहां से हमें कैप्टन वाइस कैप्टन बना करके चलने चाहिए। स्ट्रक्चर की बात अगर मैं करूं तो आज दो स्ट्रक्चर आपको लेकर चलने हैं। पहला स्ट्रक्चर एक चार तीन तीन का लेके जाना है, तीन ऑलराउंडर आपको लेने हैं और तीन बॉलर को आपको लेकर के चलना है, ठीक है। एक ही विकेट कीपर के साथ जाना, टोटल तीन विकेट कीपर खेल जरूर रहा है, लेकिन मैं आपको बताऊंगा एक एक करके कि किसको लेना है किसको नहीं लेके चलना है। उसके बाद दूसरा जो स्ट्रक्चर आपको लेके जाना है, जहां दो विकेट कीपर के साथ जाना है आपको और तीन बॉलर के साथ और दो ऑलराउंडर के साथ आपको जाने चाहिए। तो ये जो दूसरा स्ट्रक्चर है आपको अपनी टीम में लेकर के चलना है इस तरीके से। हाँ, एक काम और कर सकते हैं इस वाले स्ट्रक्चर के अंदर, जहां आपने एक बॉलर को घटा करके एक ऑलराउंडर को एक्स्ट्रा आप लेकर के चल सकते हैं, क्योंकि ऑलराउंडर जो खेलने दिखाई देंगे वो ज्यादा क्वांटिटी में खेलते दिख रहे हैं और ज्यादा क्वालिटी वाले ऑलराउंडर भी दिखाई देंगे, जो एक एक करके जब मैं बताऊंगा प्लेयर तो आपको समझ में आता चलेगा। दोस्तों यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले मिडिल सेक्स के प्लेइंग इलेवन को समझाना चाहता हूँ और यहाँ पे समझाना क्या चाहता हूँ कि पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग कौन करेंगे, मेन बॉलर इनके कौन कौन से हैं। फिलहाल आप ओपन करते हैं स्टीवन स्किनाजी और जो क्रैकनल के, के को देख दे, देख पाएंगे, और यहाँ पर पावर प्ले के अंदर और डेथ के अंदर जो बॉलिंग करते हैं आपको दिखाई देने वाले हैं वो प्लेयर बहुत कमाल के। जैसे कि मैं बताऊं टॉम हेल्म ये पावर प्ले और डेथ में दोनों जगह बॉलिंग करते दिखाई देने वाले हैं। उसके बाद ब्लेक कनेल को अगर ब्लेक कनेल को देखेंगे तो ये पावर प्ले में आपको बॉलिंग करते दिखने वाले हैं फॉर श्योर। और देखिए मोस्ट प्रोबेबली जो है ना, आप मान के चलिए कि अगर ये भी खेलते हैं और ये भी खेलते हैं तो यह आपको ब्लेक कनेल और टॉम हेल्म दोनों ही पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते दिखेंगे और दोनों में से किसी एक को विकेट तो हंड्रेड परसेंट मिलने वाले हैं, क्योंकि सामने वाले टॉप ऑर्डर को अगर आप देखेंगे, चाहे मैं एडी बेरोम की, की बात करूं या सैम नॉर्थ ईस्ट की, वो दोनों ही बहुत ज्यादा ट्रस्टेड नहीं दिख रहे हैं। सैम नॉर्थ ईस्ट थोड़े से लग भी रहा है, बट एडी बैरोन हो सकता है कि पावर प्ले में ही क्या कहते हैं विकेट अपना गंवा दे। ये जो प्लेयर है यहां से मैं इसकी बात कर रहा हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर आप समझ चुके हैं कि पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग कौन करेंगे। हाँ, एक और चीज है जो डेथ में डेथ में बॉलिंग करते दिखाई दे सकते हैं वो है रेयान हिजिन्स। ये जो प्लेयर है ना ऑलराउंडर सेक्शन से, ये आपको डेथ में बॉलिंग करते दिखने वाले। तो पावर प्ले डेथ बॉलिंग समझ गए आप। अब मैं आपको ग्लैमॉर्गन की, की टीम से मैं बताता हूं कि, कि कौन से प्लेयर पे आपको भरोसा करना चाहिए और कौन पावर प्ले और डेथ में बॉलिंग करते दिखाई देने वाले। अब यहाँ जो प्लेयर्स है ना वो थोड़ा सा कंफ्यूजन जरूर रहने वाला है, मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। पहली चीज तो आप ये मानकर चलिए कि ऑलराउंडर जो आपको ऑलराउंडर सेक्शन में आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर किरण कार्लसन, ये आपको पावर प्ले में बॉलिंग करेंगे पहले प्लेयर। दूसरे जो आपको पावर पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते दिखाई देने वाले ऑलराउंडर ही है वो है जैमी मैकलरॉय। इसीलिए मैंने आपको बताया कि एक बैट्समैन को कम करके एक ऑलराउंडर को ज्यादा लेकर के जा सकते हैं, क्योंकि अपॉर्चुनिटी इन लोगों के पास जरूर रहने वाला है। डेथ के अंदर बॉलिंग कौन करेंगे, तो यहाँ पे तीन प्लेयर नाम उभर के आता है। अगर आप आखिरी मैच देखने जाएंगे तो आपको डेथ के अंदर जैमी मैकलरॉय भी करते हुए दिखाई दिए थे। आज कौन करेंगे उसकी बात अगर मैं करूं तो सबसे पहली चीज तो ये जो प्लेयर आपको दिखाई दे रहा है डैनियल डाउथवेट, ये एक ऐसे खिलाड़ी जो डेथ के बहुत ही खतरनाक बॉलर माने जाते हैं और आखिरी मैच भी अगर आपको याद होगा बहुत अच्छा इनका गया है। दो के दो मैच के अंदर अगर आप इनको देखें तो सात मैच निकाल चुके अब तक, तो ये डेथ में बॉलिंग करेंगे और जैमी मैकलरॉय ये आपको करते दिखने दिखने वाले। तीसरे ऑप्शन जो है वो आर स्मिथ का जरूर आता है, लेकिन ज्यादा चांसेस लग रहे हैं कि जैमी मैकलरॉय और आपको डैनियल डाउथवेट ही करते दिखाई दे। तो I hope कि आपको ग्लैन मॉर्गन की टीम का भी समझ में आ गया होगा। अब आपको मैं एक चीज बता दूं, हाँ एक और चीज मैं बताना भूल गया। देखिए मिडिल सेक्स की टीम जो है ना बैक टू बैक लास्ट के पांच मैच वो हारती आ रही है, ठीक है, और इस सीजन भी दो के दो मैच वो हारती आ रही है। अगर आप देखेंगे तो ग्रुप ए का जो ग्रुप ए की टीम है मिडिल सेक्स, उसके अंदर ये आ, आ, क्या कहते हैं पॉइंट टेबल के अंदर सबसे नीचे है। वहीं पर अगर आप परफॉर्मेंस वाइज देखेंगे तो ग्लैमॉर्गन की टीम थोड़ी सी ऊपर है, यानी पांचवें नंबर पर जरूर है ये। अब यहाँ पर आगे हम बात अगर करें दोस्तों एक एक करके सारे प्लेयर के बारे में, तो आपको ना सबसे पहले विकेट कीपर की ही बात मैं कर लूं। मिडिल सेक्स की टीम से मैं सबसे पहले जो क्रैकनेल की बात करूंगा। अब जो क्रैकनेल एक ऐसे खिलाड़ी जो ओपनिंग करने आते हैं अपनी टीम के लिए, पहली चीज तो अपॉर्चुनिटी वाइज तो इनके पास अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। अब हम देखते हैं कि ये प्लेयर है किस तरीके के, तो जो क्रैकनेल के ओवरऑल करियर रिकॉर्ड को अगर आप देखेंगे तो ये किस एवरेज से खेलते हैं वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनका अभी फिलहाल जो फॉर्म देखेंगे आखिरी के दस मैच को, तो वो ना आपको लगभग इक्कीस के एवरेज से खेलते दिखाई देंगे। दस मैच में दो सौ दस रन उन्होंने बनाया है। ओवरऑल टी ट्वेंटी करियर के अंदर उन्होंने पैंतीस मैच खेल रखा है जहां पच्चीस का एवरेज है, तो ऑलमोस्ट पच्चीस बीस के बीच का एवरेज इनका रहने वाला है। आज इस मैच के अंदर सबसे ट्रस्टेड ऑप्शन इन तीनों में से अगर कोई लग रहा है तो वो जो क्रैकनेल ही लग रहा है। अपॉर्चुनिटी भी है और अभी हाल फिलहाल तीन मैच के अंदर अगर आप देखें तो ये हर मैच में कुछ स्कोर भी हर मैच के अंदर करते आ रहे हैं, ठीक है। आखिरी मैच तो इनका बहुत अच्छा गया था, एक दो मैच एक मैच में तो ये डग पे भी आउट हुए थे, लेकिन आखिरी मैच बहुत अच्छा जा रहा है और बीस पच्चीस के एवरेज से खेल लेते हैं, तो इनको सबसे ट्रस्टेड मार करके अपनी टीम के अंदर आप फिक्स लेकर के जाइए, या फिर फर्स्ट बैटिंग जब आए मिडिल सेक्स की उस सिनेरियो में आप लेकर के जाइए। जॉन सिम्पसन की बात करें तो जॉन सिम्पसन एक तो सबसे पहली बात सात नंबर पे मेंशन होते हैं। दूसरी बात इस प्लेयर के अगर आ, मतलब करियर रिकॉर्ड को अगर आप देखेंगे लगभग लगभग एक सौ बयालीस मैच ये अब तक खेल चुके हैं, जहां बाईस के एवरेज से खेलना पसंद करते हैं। तो आज के इस मैच में जिस भी टीम में आप टॉप ऑर्डर पे मिडिल सेक्स के भरोसा करके नहीं चल रहे, टॉप थ्री में से किसी एक दो को ड्रॉप कर रहे, उस टीम में जॉन सिम्पसन को ले सकते हैं, और लेकिन सेकंड बॉलिंग के अंदर सेकंड बैटिंग के अंदर ही केवल लेके जाना। फिलहाल के लिए जॉन सिम्पसन काफी नीचे खेलने आते हैं, तो आप इनको छोड़ करके ही चलिए।
वही हम बात करें ग्लैमॉर्गन की, तो ग्लैमॉर्गन की टीम से आपको ना क्रिस कुक नजर आते हैं। अब क्रिस कुक पांच नंबर पे खेलने वाले विकेट कीपिंग बल्लेबाज, जिनके अगर ओवरऑल करियर को देखेंगे एक सौ चालीस मैच के अंदर तेईस के एवरेज से इन्होंने परफॉर्म कर रखा है। अब आखिरी मैच की अगर आप की बात करें तो बहुत ज्यादा स्कोर करते हुए दिखाई नहीं दिया। हाँ, पहला मैच इनका था तो ये काफी अच्छा स्कोर करते दिखाई दिए थे। अब बैटिंग इनका नीचे जरूर आ रहा है, बट फिर भी ग्लैमॉर्गन की टीम अगर सेकंड बैटिंग करने आएगी उस सिनेरियो में आपको विकेट कीपर से दो प्लेयर के साथ जाना है और इस प्लेयर को अपनी टीम में लेकर के जाना है। तो अगर आप विकेट कीपर से एक से अधिक प्लेयर लेना चाहते हैं तो क्रिस कुक ही ऑप्शन बेहतर बनते हैं जिनको आपको लेकर के चलना चाहिए। बैटिंग सेक्शन से अगर मैं बात करूं यार तो मिडिल सेक्स की टीम से अगर मैं बात करूं तो स्टीवी एस्केनाजी की बात कर ले, ये बहुत ही प्रचलित प्लेयर भी है, आप सब जानते भी होंगे और अच्छे प्लेयर है, बहुत अच्छे स्ट्राइक रेट के साथ भी खेलते हैं। इनके ओवरऑल परफॉर्मेंस को देखेंगे तिहत्तर मैच में चौंतीस का एवरेज है। आखिरी दस मैच के परफॉर्मेंस को देखेंगे दो सौ बासठ रन बनाया हुआ है इन्होंने, यानी कि छब्बीस के एवरेज से आखिरी दस मैच के अंदर ये खेल करके आ रहे हैं। फिलहाल इस सीरीज की बात अगर हम करूं तो तीन मैच में तीन छियासी रन इन्होंने बनाया हुआ है, यानी कि आ, कह सकते हैं कि आप सबसे ज्यादा रन बनाने वाले प्लेयर में से एक प्लेयर है इस सीरीज में। अभी टी ट्वेंटी ब्लास्ट के जो अभी तक सत्ताईस मैच हो रखे हैं उसमें, या अट्ठाईसवां मैच होने वाला है ना उसके अंदर, तो ये प्लेयर काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आखिरी मैच काफी बढ़िया इनका गया था, टीम के कैप्टन भी है। इस मैच में भी आप अपनी फैंटेसी टीम की भी कैप्टेंसी में इनको लेके जा सकते हैं, सी वी सी भी इनको आराम से करके चल सकते हैं, तो आराम से बैक करिए इनको अपनी टीम के अंदर। वही हम बात करें मैक्स होल्डर की, मैक्स होल्डर एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके परफॉर्मेंस को देखेंगे तो आपको अच्छा दिखाई देगा, चालीस मैच में पच्चीस के एवरेज से जरूर खेलते हैं, बट फॉर्म उतना अच्छा है नहीं। पहला मैच इनका बहुत बढ़िया जरूर गया था बट उतने अच्छे फॉर्म में गुजर नहीं रहा है। तो मैं तो आपको यही सजेशन देना चाहूंगा, देखिए पीटर मलान और मैक्स होल्डर, इन दोनों में आप डिफरेंशियल ट्राई कर लेना, या फिर मैक्स होल्डर को आप सीधे सीधे यहां से ड्रॉप करने का रिस्क भी लेकर के चल सकते हैं क्योंकि उतने फॉर्म में है नहीं। पीटर मलान की बात करें तो पीटर मलान एक ऐसे खिलाड़ी है जो तीन मैच में एक सौ बारह रन अब तक बना चुके हैं। अगर आप इनके सत्तावन मैच को देखेंगे जो इन्होंने जो इन्होंने पूरे करियर में खेल रखा, वहां अड़तीस के एवरेज से खेलना पसंद करते हैं। तो जी एल के बहुत ही बड़े पंट प्लेयर ये बनते आज दिखाई दे सकते हैं, तो अपनी टीम में बैक करना, खास करके सेकंड बैटिंग के अंदर तो इनको बिल्कुल भी मिस मत करना, अपनी टीम में जरूर लेकर के जाना। हाँ, सी वी सी में मत लेके जाना, कैप्टन वाइस कैप्टन में आप एक एक आध जी एल में जब मैक्सिमम कॉम्बिनेशन लेके जा रहे हो तब लेके जा सकते हो, अदरवाइज उतने सेफ ऑप्शन नहीं रहने वाले। नाथन फर्नांडिस की बात कर ले यार, तो नाथन फर्नांडिस एक ऐसे खिलाड़ी है जो बैटिंग सेक्शन में जरूर दिखाई देते हैं, लेकिन ये बॉलिंग कैटेगरी में मतलब के नीचे मेंशन होते हैं, बहुत नीचे मेंशन होते हैं, तो आप इनको सीधे सीधे यहां से छोड़ करके चलना। अगर इनके क्वालिटी वाइज अगर नाथन फर्नांडिस को देखेंगे तो यार लास्ट के तीन मैच के अंदर अगर आप देखें तो मतलब कि उतना ज्यादा परफॉर्मेंस इनका अच्छा निकल करके नहीं आ रहा है, तो आप इनको छोड़ करके चलिए, वो ज्यादा बेहतर ऑप्शन रहने वाला है। वही हम बात करें ग्लैमॉर्गन की टीम से, वो है एड्डी बैरोम। अब देखिए यहाँ पे जो दो प्लेयर मैं आपको बताऊंगा ना उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले वो। एड्डी बैरोम की अगर बात मैं करूं तो सबसे पहली बात तो लेफ्ट हैंडर है ये, और इनके छत्तीस मैच के ओवरऑल करियर को देखेंगे तो इन्होंने केवल सत्रह के एवरेज से परफॉर्म कर रखा है, तो उतना इंपैक्ट क्रिएट करते दिखाई नहीं दे रहा है। इससे बेहतर आप एक बॉलर को लीजिएगा तो वो आपको ज्यादा पॉइंट देकर के जाएंगे। सत्रह रन ये बनाएंगे, उसका पॉइंट आप जोड़ ले, और एक बॉलर के पच्चीस पॉइंट आप जोड़ ले, तो ज्यादा पॉइंट कौन देगा, एक बॉलर जो आप इनकी जगह पर लेकर के जा सकते हो। और मैं मान के भी चल रहा हूं कि आपको हो सकता है कि आज के इस मैच में टॉम हेल्म या ब्लेक कनेल, दोनों में से कोई एक नए पावर प्ले के अंदर विकेट निकाल के जाएंगे और वो दोनों में कोई विकेट होगा एडी बैरोम का या सैम नॉर्थ ईस्ट का। तो मैं मान के चल रहा हूँ एडी बैरोम का विकेट गिरने वाला है, तो आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क लेकर के चल सकते हो। वही हम बात करें सैम नॉर्थ ईस्ट की यार, तो ये प्लेयर बहुत कमाल के है। आखिरी के दस मैच के अंदर तीन सौ उन्नीस रन बनाया हुआ है, यानी कि बत्तीस के एवरेज से परफॉर्म करते आ रहे हैं आखिरी दस मैच में। ओवरऑल करियर के अंदर चालीस मैच जरूर खेला है, जहां ये आप इनको देखेंगे तो सॉरी ओवरऑल करियर के अंदर इन्होंने जितने मैचेस खेल रखे हैं उसमें चालीस के एवरेज से खेल रखा है, एक सौ तीस के स्ट्राइक रेट से ये खेलना पसंद करते हैं। आज इस मैच के अंदर अपनी टीम में बैक करिएगा। ये और बात है कि लास्ट के दो मैच के अंदर ये उतना अच्छा नहीं कर पाए इस सीरीज में, लेकिन जो इनका डेटा दिखा बता रहा है और जिस तरीके से ये खेलना पसंद करते हैं वो वाकई इंसेन है। तो जीएल के अंदर आप इनको बैक करना और इनको बहुत सारे लोग इग्नोर करके जाएंगे, तो आपने किसी एक दो टीम के अंदर सीवीसी में भी जरूर लेकर के जाना अगर आप मल्टीपल टीम क्रिएट करके चल रहे हो तो। देखिए सबसे ज्यादा लोग जो आज ना आपको कैप्टन बनाते दिखने वाले हैं वो गाइस पीटर मलान को बनाते दिखने वाले हैं, यहां से पीटर मिलान को। लेकिन आपको क्या करना है, पीटर मिलान को और एक और बॉलर है जो बॉलिंग सेक्शन में अभी आप, मैं आपको बताऊंगा डैनियल डाउथवेट को। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, आपको जो चीजें मैं गाइड कर रहा हूं उसके अकॉर्डिंग ही चलिए, क्योंकि लीग्स बहुत बड़े हैं और काफी ज्यादा टीम भी ज्वाइन होने वाले हैं। तो आप जब तक धारा के विपरीत थोड़ा सा सोच के नहीं चलेंगे, अब सभी लोग पीटर मिलान को कैप्टन बना करके चल रहे हैं केवल और केवल लास्ट मैच के परफॉर्मेंस को देख के और आ, क्या क्या कहते हैं डैनियल डाउथवेट को लास्ट मैच के ज्यादा विकेट निकालने की वजह से। लेकिन आपको ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, जो स्ट्रेटजी मैं आपको बताते चल रहा हूं उसके अकॉर्डिंग आपको करके चलना है। अगले प्लेयर की बात करें कॉलिन इनग्राम है। अब कॉलिन इनग्राम जिनके बारे में आप जानते भी होंगे, चार नंबर पे खेलते हैं, अच्छे प्लेयर है। अब ओवरऑल करियर को भी देखेंगे तो इन्होंने इकतीस के एवरेज से परफॉर्म कर रखा है। दस मैच के अंदर भी आप देखें लास्ट के तो दो सौ बारह रन इन्होंने बनाए हुए हैं। दो मैच के अंदर इस सीरीज के अंदर जो इन्होंने खेला जहां इन्होंने साठ रन बनाया है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेंगे आज की इस मैच में भी। आप इनको पहले इनिंग की बैटिंग में जरूर लेकर के जाना अपनी टीम में। बिली रूट की बात करें यार तो नीचे खेलने आते हैं और इनका मतलब क्या परफॉर्मेंस भी देखेंगे आखिरी दो मैच के अंदर तो उतना आउटस्टैंडिंग दिखाई नहीं दे रहा है, तो आप इनको सीधे सीधे छोड़ करके चल सकते हैं क्योंकि खेलने बहुत नीचे आते हैं और उतना मौका भी मिलने वाला है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन आज का बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां से छह छह प्लेयर हमें दिखाई दे रहे हैं और हमें आप बहुत ही स्मार्टली अपनी टीम में प्लेयर्स को लेकर के चलना है। ल्यूक होलमैन की बात करें, जैसा कि मैंने बताया आपको सबसे ट्रस्टेड ऑलराउंडर के ऑप्शन में से एक खिलाड़ी हो जाएंगे। स्पिनर की कैटेगरी में आते हैं, बॉलिंग से आपको पॉइंट देते हुए दिखाई देंगे। दो मैच के अंदर इन्होंने ड्रीम टीम के अंदर अपनी जगह बनाई है और दोनों मैच में एक एक विकेट निकाले। तो आज भी आप अपनी टीम के अंदर इनको बैक करिएगा क्योंकि तैंतीस मैच में इन्होंने इक्कीस के एवरेज के साथ साथ उनतीस विकेट भी निकाल रखा है। तो यानी हर मैच में ये बीस रन अगर बना रहा है और एक विकेट निकाल रहा है तो आप हंड्रेड टेन परसेंट मान के चलिए ड्रीम टीम में इजीली आता हुआ दिखाई देगा। अब बीस रन का पॉइंट आप जोड़ ले प्लस एक विकेट का पॉइंट जोड़ ले, यानी कि आराम से आपको पचास साठ पॉइंट तो इजीली दे करके जाएंगे। तो आप इनको बैक करिए, वॉइस कैप्टेंसी के सबसे बेहतरीन चॉइस में से एक ये रहने वाले हैं, तो आप इनको बैक करके लेकर जाइए। वही हम रियान हिजिन्स की बात करें यार तो रियान हिजिन्स एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके परफॉर्मेंस को अगर आप देखेंगे ना वो बहुत कमाल का दिखेगा, बहुत अच्छे प्लेयर है। आखिरी मैच के को अगर आप देखें वहां भी अच्छा खासा मतलब के परफॉर्म करते हुए दिखाई दे रहा है। तो आप इनको अपनी टीम के अंदर बैक करिएगा और आराम से लेकर के जाइए, इनको अपनी टीम के अंदर फिक्स लेकर के जा सकते हैं आप। मार्टिन एंडरसन एक ऐसे खिलाड़ी जिनके ओवरऑल परफॉर्मेंस को अगर आप देखेंगे तो वो आपको दिखाई देगा, इन्होंने आ, मतलब कि उन्नीस मैच में बीस विकेट निकाल रखा है।
आप आखिरी के कुछ मैचेस को देखें तो इन्होंने आठ विकेट निकाले हुए आठ मैच के अंदर। तो आज इस मैच के अंदर चूंकि मार्टिन एंडरसन को अगर देखेंगे तो मिडिल ऑर्डर में बॉलिंग करते हैं, सेकंड बॉलिंग के अंदर आप इनको अपनी टीम में प्रेफर करके चल सकते हो। वही हम बात करें गाइस ग्लैमॉर्गन की टीम से किसको लेना है, तो आपको ना किरण कार्लसन दिखाई देंगे। अब किरण कार्लसन एक ऐसे खिलाड़ी जो पावर प्ले के अंदर बॉलिंग करते हैं, जैसा कि मैंने प्लेइंग इलेवन में आपको डिस्कस करके बताया भी है। इसके परफॉर्मेंस को देखेंगे तो ये एक ऐसा ऑलराउंडर जो तीन नंबर पे खेलने आते हैं। अब तीन नंबर पे खेलने वाला खिलाड़ी बैटिंग से भी बहुत अच्छा करता दिखाई दे सकता है आपको। बयालीस मैच में भले सत्रह के एवरेज से परफॉर्म कर रखा हो, लेकिन ये जहां पे खेलते वहां पे बैटिंग का अपॉर्चुनिटी बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आज इस मैच के अंदर बॉलिंग बैटिंग दोनों से कोई बंदा अगर पॉइंट दे सकता है ग्लैमॉर्गन की टीम से ज्यादा ट्रस्टेड लगने वाले, तो वो यही खिलाड़ी है। इनको पहले बॉलिंग में अपनी टीम में जरूर लेकर के जाना। आखिरी दो मैच के अंदर छियासठ रन भी ये बना चुके हैं। वही हम बात करें बेंजामिन केल्लावे की, यार तो नीचे खेलने आते हैं, ऑलराउंडर सेक्शन में जरूर है बट फॉर्म में भी नहीं है और नीचे भी खेलने आते हैं, बॉलिंग भी उतना ज्यादा मतलब जगह क्रूशियल जगह पे नहीं करा रहे हैं, मिडिल ऑर्डर में जरूर आते हैं आ, मतलब के, और राइट आर्म स्पिनर भी है तो उस तरीके से वेन्यू से भी बहुत ज्यादा एडवांटेज है नहीं, तो आप इनको सीधे सीधे छोड़ के चल सकते हैं। रन और बॉलिंग दोनों से भी उम्मीद हम नहीं लेके चल रहा है। जैमी मैकलरॉय की बात अगर करूँ, देखिए बैटिंग वाइज अगर आप जैमी मैकलरॉय के देखेंगे तो बहुत नीचे खेलने आते हैं, तो बैटिंग से उतना उम्मीद हम लगा के चल नहीं रहे, बट चूंकि ये लेफ्ट आर्म पेसर है और वेन्यू से जो है पेसर्स को बहुत ज्यादा सपोर्ट मिलने वाला है, तो मैं इनसे बॉलिंग से उम्मीद लगा करके चल रहा हूं। और आज इस मैच के अंदर चूंकि आखिरी के दो मैच के अंदर अगर आप देखेंगे तो इन्होंने चार विकेट निकाला है और सबसे ज्यादा अच्छा इकोनॉमी इनका आपको दिखाई देगा। अभी एक प्लेयर डैनियल डाउथवेट और जैमी मैकलरॉय पूरे सीरीज के अंदर सबसे अच्छा इकोनॉमी इन्हीं दो प्लेयर का दिखाई देगा, तो इकोनॉमी के भी पॉइंट मिलते हैं। अगर कोई प्लेयर छह रन ही केवल देता है उसके भी एक्स्ट्रा पॉइंट मिलते हैं, कोई पांच रन अगर देता है उसके भी एक्स्ट्रा पॉइंट वो दे करके जाता है। अब ये सब ये ये जो चीजें हैं ना, ये बेसिक्स है और इसके ऊपर मैं काम भी कर रहा हूँ। मैं बहुत जल्दी आप लोगों के सामने एक ऐसी चीज लेकर आऊंगा, ऐसी वीडियोज लेकर आऊंगा जिससे आपको Dream11 के सारे बेसिक्स समझ में आएंगे। वो मैं तो लाऊंगा ही लाऊंगा, आप सबको आ, मतलब कि बहुत अच्छा पसंद भी आएगा, क्योंकि जब तक आप वो सब नहीं जानेंगे तब तक आपको बहुत अच्छी टीम बनाने में हेल्प हर मैच के अंदर नहीं मिल पाएगा। तो वो चीज हम तो करने वाला। अच्छा, मैं उस वीडियो से याद है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा जो हमने कल पोस्ट किया था जिसके अंदर मैंने पूरी डिटेल्स में बताया है कि आप करोड़पति बन सकते हैं या नहीं बन सकते, तो वो वीडियो जरूर देख लेना, एंड स्क्रीन में आ जाएगा या आई बटन पे भी आ रहा होगा। तो जैमी मैकलरॉय की मैं बात कर रहा था। जैमी मैकलरॉय को मैं आज इसके आज के इस मैच में बॉलिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी टीम के अंदर फिक्स लेकर के जाना चाहता हूं, तो आप भी अपनी टीम के अंदर जैमी मैकलरॉय को जरूर बैक करना, या आपको विकेट लेते दिखाई देने वाले गुच्छों में। बॉलिंग सेक्शन से केवल पांच प्लेयर है, किसको लेना है मैं बताता हूं। टॉम हेल्म मिडिल सेक्स की टीम से सबसे पहले बात करूं तो ये पावर प्ले प्लस डेथ दोनों जगह बॉलिंग करते दिखाई देने वाले, इंपॉर्टेंट प्लेयर भी है। आखिरी के कुछ मैच को देखे नौ मैच में ग्यारह विकेट निकाल रखा है, तो अपनी टीम में बैक करिए, किसी भी सूरत में इनको फिक्स लेकर के जाना। वही हम ब्लैक कैनल की बात करें तो देखिए टॉम हेल्म या ब्लैक कैनल दोनों में से किसी एक कोई विकेट मिलने वाला है, क्योंकि डेथ में बॉलिंग करने वाले हैं। पावर प्ले में अगर टॉम हेल्म निकाल लेते विकेट तो डेथ के अंदर इन दोनों में से किसी एक, क्योंकि डेथ में जो विकेट गिरते हैं ना उसके बाद जो प्लेयर्स आते हैं वो संभल के खेलना पसंद करते हैं और आखिरी ओवर होता है चूंकि कई बार ऐसा मतलब आ, होता है कि अनफॉर्चुनेटली आखिरी ओवर में ही दो तीन विकेट जरूर गिर जाते हैं, लेकिन इन दोनों में से किसी एक के साथ ही आपको जाना है, जो मैं अभी आपको बताऊंगा भी किस दो खिलाड़ी को एक साथ अपनी टीम में नहीं लेकर के जाना है उसके सिनेरियो में। तो टॉम हेल्म को आपको क्या करना है, अपनी टीम में फिक्स लेकर के जाना है, क्योंकि पिच से भी सपोर्ट मिलने वाला है। तीन मैच में केवल अगर आप इनको देखें तो चार विकेट निकाल चुके हैं। वही हम बात करें ब्लेक कनल की, तो इनको पहले इनिंग की बॉलिंग में आप इनको ट्राई करके चल सकते हैं, क्योंकि आखिरी मैच में भी तीन विकेट निकाल के आ रहे हैं और इंपॉर्टेंट रोल इंपॉर्टेंट जगह पे बॉलिंग कराते दिखते हैं, तो इंपॉर्टेंट रहने वाला आज की इस मैच में भी। ग्लैम ऑर्गन की टीम से बात करें तो डैनियल डाउथवेट दिखेंगे। अब इस प्लेयर को ये ये दूसरे खिलाड़ी है जिनको सबसे ज्यादा लोग सी वी सी करके चल रहे हैं, लेकिन आपको नहीं करके चलना है, टीम में जरूर लेकर के जाना है, क्योंकि प्लेयर बहुत अच्छे और अच्छी इकोनॉमी के साथ बॉलिंग करते हैं, तो ये आपको हो सकता है कि एक विकेट आज भी लेते दिखाई दे दे, चूंकि दो मैच के अंदर केवल ये सात विकेट ले चुके हैं। हालांकि दस मैच के अंदर अगर आप इनके परफॉर्मेंस को अगर आप देखेंगे ना तो वो आपको चौदह विकेट ही दिखाई देगा। तो वो दो मैच का अगर निकालेंगे तो आठ मैच में केवल छह विकेट था इनका, लेकिन आखिरी के दो मैच के परफॉर्मेंस की वजह से इनका जो है नंबर जो है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो गया और आखिरी मैच को देखते हुए ही सारे लोग इनको अपनी टीम में लेकर के भी जा रहे हैं उस हिसाब से। तो अपनी टीम में आप इनको बैक करना लेकर के जरूर जाना, बट सी वी सी में मत लेके जाना। आर स्मिथ की बात करें तो आर स्मिथ एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके परफॉर्मेंस को अगर आप देखेंगे तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं दिखाई देगा। ये और बात है, आखिरी मैच में दो विकेट जरूर निकाल रखा है ये, लेकिन उससे पहले जो मैच इन्होंने खेला था वहां इनकी काफी अच्छी खासी पिटाई भी हो गई थी। तो आज अगर आप चाहो इनको लेना तो पहले बॉलिंग में ही केवल लेके जाना, अदरवाइज सीधे सीधे छोड़ करके चलना। पीटर हॉटजोग्लू एक ऐसे स्पिनर जो क्वालिटी वाले स्पिनर की कैटेगरी में आते हैं। अब इस खिलाड़ी को आपको अपनी टीम के अंदर अगर आपको लेना है पीटर हैटजोग्लू को तो आप लेकर के जा सकते हो, लेकिन केवल और केवल सेकंड बॉलिंग के अंदर, क्योंकि ये उतने फॉर्म में भी नहीं दिखाई दे रहे और इनके नंबर्स भी अगर आप देखेंगे तो उतने अच्छे दिखाई दे, नहीं देंगे, पिच से भी उतना ज्यादा सपोर्ट दिखाई नहीं देगा। तो सेकंड बॉलिंग में ही लेकर के जाना और उसके सिनेरियो में जब आप टॉप ऑर्डर में किसी को कैप्टन लेके जाना उसके उस, उस सिनेरियो में आपने इनको वाइस कैप्टनसी भी दे करके चल सकते हो। तो I hope कि आपको एक एक करके सब कुछ मैं बता चुका हूं। अब मैं आपको जो चीजें बताने वाला हूं, देखिए अगर आप चैनल पर नए हैं चैनल से जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे डेढ़ लाख से डेढ़ लाख लोग लगभग जुड़ चुके जुड़ने वाले हैं I think. तो आप भी जुड़ करके जरूर रहिए, क्योंकि इस पे मैं बहुत अलग अलग चीजें कवर करने वाला हूँ और अभी जो इंडिया का सीरीज आने वाला है सात जून से, वो भी मैं कवर करने वाला हूँ और बहुत अच्छी स्ट्रेटजी के साथ कवर करने वाला हूँ। मैं अब आपको जो चीजें बताऊंगा वो बहुत काम की चीजें होने वाली है, क्योंकि यहाँ पे जो मैं जी एल पिक बताऊंगा, फिर मैं सी वी सी बताऊंगा, फिर मैं आपको दो ऐसे खिलाड़ी जिनको एक साथ ट्राई नहीं करके चलना है वो बताने वाला हूं। तो ये सब चीजें बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान से सुनिए। पहली बात, ग्रैंड लीग के अंदर जो प्लेयर आपको क्रूशियल रोल प्ले करके दे सकते हैं उसके अंदर जो मैं ये छह प्लेयर बताऊंगा, यहां से कम से कम दो या तीन प्लेयर आपकी हर टीम में होने चाहिए अगर आप ग्रैंड लीग की टीम क्रिएट कर रहे हो तो। Chris Cook, Sam Northeast, Eddie Byron, यहां से ये दोनों ही ओपनर है, तो किसी एक के साथ ही आपको जाना है, ठीक है। मार्टिन एंडरसन, उसके बाद आर एस स्मिथ और ली कॉलमैन। ली कॉलमैन काफी ज्यादा ट्रस्टेड ऑलराउंडर में से एक हो जाते हैं, तो यहां से कम से कम दो या तीन प्लेयर ट्राई जरूर करके चलिए। अब मैं आपको कैप्टन वाइस कैप्टन की अगर मैं बात करूं दोस्तों सीवीसी बताऊं उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं, डायरेक्ट यहां पर आके देख रहे हो वीडियो को तो पहले जाके सेक्शन वाइज जरूर सुनिए ताकि आपको बहुत अच्छी तरीके से क्लैरिटी मिल जाए सारे प्लेयर्स के बारे में, आप समझ पाओ कि किसको हमें क्यों छोड़ना है, क्यों लेकर के जाना है। कैप्टन वाइस कैप्टन जो आज आप बनाना है आपको स्टीफन एस्किनाजी को, उसके बाद रियान हिजिन्स को, उसके बाद टॉम हेल्म या फिर ब्लेक कर्नल। जैसा कि मैंने आपको बताया अगर दो टीम क्रिएट कर रहे हो तो एक में टॉम हेल्म को लेके जाना और एक में ब्लेक कर्नल को लेके जाना, क्योंकि दोनों के चांसेस बनते हैं क्या या आपको विकेट लेते हुए दिखाई देते डेथ में। सैम नॉर्थ ईस्ट को भी लेके जाना, आप इन पे रिस्क जरूर लीजिए सीवीसी बनाने में, क्योंकि सैम नॉर्थ ईस्ट ओपनिंग करने आते हैं और जैसा कि मैंने आपको बताया कभी भी आपको लंबी इनिंग खेल करके दे सकते हैं। ल्यूक हेलमोन को और कॉलिन इनग्राम को, इनको सीवीसी में जरूर लेकर के जाना। अब बेस्ट वॉइस कैप्टनसी में आप ल्यूक होलमैन को होलमैन को हेलमोन के लेके जा सकते हैं। चलिए मैं आपको बता ही देता हूँ किस किस को लेके जा सकते हैं। देखिए यहाँ पर मिडिल सेक्स अगर पहले बैटिंग करे तो आप ना स्टीवन एस्किनाजी के साथ ल्यूक होलमैन को लेके जाना, पीटर मलान के साथ में किरण कार्लसन को लेके जाना। अब देखिए पीटर मलान के बारे में मैंने आपको बताया कि इनको सीवीसी में नहीं लेकर के जाना, लेकिन अगर आप मल्टीपल टीम क्रिएट कर रहे हो तो आप एक टीम में जरूर लेकर के जाना, चूंकि स्मॉल लीग की टीम अगर आप क्रिएट कर रहे हो उसमें तो आपको लेकर के जाना ही होगा, लेकिन ग्रैंड लीग की टीम में मैंने आपको रिस्क लेने का कहा है कि आप इनको ड्रॉप करने का रिस्क लीजिए। अगर आप पांच छह कॉम्बिनेशन बना रहे हो उस टीम में किसी एक टीम में जरूर इनको सीवीसी में लेकर के जाना, क्योंकि प्लेयर काफी इंपैक्ट वाले हैं। रिस्क लेने को हमने मैक्सिमम टीम में आपको बताया कि इनको छोड़ करके चलना कैप्टेंसी और वाइस कैप्टेंसी में के, केवल। वही हम स्टीव एस्किनाजी के साथ टॉम हेल्म को लेके जा सकते हैं, मिडिल सिक्स पहले बैटिंग करें उस सिनेरियो में सीवीसी। अगर हम ग्लैमॉर्गन की बात करें, ग्लैमॉर्गन की टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो न सैम नॉर्थ ईस्ट के साथ पीटर हर्जोग्लू को लेके जाना, कॉलिन इनग्राम के साथ टॉम हेल्म या फिर ब्लेक कर्नल, जैसा कि मैंने आपको बताया इन दोनों में से किसी एक को लेके जाना, सैम नॉर्थ ईस्ट और ल्यूक होलमैन, इन सबको आपको अपनी टीम में लेकर के जाना सीवीसी के तौर पे। इसका स्क्रीनशॉट जरूर लेकर के रख लेना। अब मैं फिक्स प्लेयर बताने वाला हूं। ये सात ऐसे फिक्स प्लेयर है जो मोस्ट प्रोबेबली ड्रीम टीम के मेंबर रहते हुए दिखाई दे सकते हैं। Stephen Eskinazi, Ryan Higgins, Tom Helm, Luke Hollman, Colin Ingram, Daniel Douthwaite और उसके बाद पीटर मलान। ये वो प्लेयर्स है जो आपको ड्रीम टीम में आते हुए हंड्रेड टेन परसेंट दिखाई देने वाले हैं। और इसी प्लेयर्स को, इसके अलावा जो प्लेयर्स है वो मैं ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूं किसको किस सिनेरियो में कैसे लेकर के चलने चाहिए। दो ऐसे खिलाड़ी जिनको एक साथ नहीं ट्राई करके चलना उसके बारे में भी देख लेते हैं। देखिए ये दो चीज, दो पहले दो दो लाइन बताने वाला हूं, ये बहुत ज्यादा रिस्की है, लेकिन अगर आप रिस्क लोगे तो ग्रैंड लीग में आपके चांसेस बढ़ जाते हैं कि आपकी टीम रैंक कर पाए। पीटर मलान को ल्यूक हॉलमैन के साथ बिल्कुल भी ट्राई करने की कोशिश मत करना। अगर आप ट्राई कर रहे हो तो आप इनको एक किसी एक कोई ट्राई करके चलिए, क्योंकि ये दोनों प्लेयर मैं मान के चल रहा हूँ कि ये शायद ही ड्रीम टीम में आते हुए दिखाई दे। इड्डी बैरोन के साथ सैम नॉर्थिस, यानी दोनों ओपनर के साथ ग्लैमॉर्गन की टीम को के, को नहीं लेकर के जाना है। अगर आप इड्डी बैरोन पे ज्यादा रिस्क ले रहे हो तो आप सैम नॉर्थिस को ड्रॉप करिए, सैम नॉर्थिस को अपनी टीम में लेके जा रहे हो तो इड्डी बैरोन को ड्रॉप करिए। बेन किल्लेवे को और बिल्ली रूट को एक साथ नहीं ट्राई करना, रियान हिजिन्स को जॉन सिम्पसन के साथ नहीं ट्राई करना है, टॉम हेल्म को ब्लेक कलन के साथ कनेल के साथ आपको ट्राई करके नहीं चलना है। अब उम्मीद करता हूँ यहाँ तक सारी चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर आपके कोई डाउट इसके अलावा रह जाते हैं तो कमेंट करके हमें जरूर बताना, मैं पूरी कोशिश करूंगा आपको वहीं पर रिप्लाई करने की। फिलहाल वीडियो में इतना ही। और हाँ, दो काम जरूर कर लेना, टेलीग्राम पे आ जाइए और चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। चैनल से जुड़ के रहिएगा, आपको हमेशा ही फायदा मिलने वाला है। टेलीग्राम पे इसलिए कह रहा हूँ कि वहां पे फाइनल टीम और स्मॉल लीग जो खेलते हैं उसके लिए भी स्पेशल टीम आपको मैं प्रोवाइड करता हूँ।
That's it for today's video. मैं मिलूंगा आपसे ऐसे किसी लॉजिकल वीडियो में, और ये जो वीडियो स्क्रीन पे आ रही है यार, इस वीडियो को जरूर देखिए और पूरी वीडियो देखना, आठ से दस मिनट की केवल वीडियो है। इस वीडियो को अगर आप देख लिया आपको समझ में आ जाएगा कि आप करोड़पति बन सकते हो या नहीं बन सकते हो। ये सारा क्लैरिटी, सारा कंफ्यूजन आपका दूर कर देगा।